हे फोक्स, मैं हूं ऋषभ और आज की वीडियो हम सीखेंगे DAX in Power BI. DAX का फुल फॉर्म है डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशंस और इसका यूज़ होता है किसी भी टेबल या कॉलम्स के ऊपर कैलकुलेशंस परफॉर्म करने में यूजिंग फंक्शंस एंड ऑपरेटर्स। तो अगर आप फर्स्ट टाइम Power bi की कोई वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस वीडियो से पहले ये जो वीडियो आपको स्क्रीन पर दिख रही है आप इस वीडियो पर जाइए, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे आपको Power bi के सारे बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे, उसके बाद आप इस वीडियो पर वापस आ सकते हो। और दूसरा पॉइंट, इस वीडियो में जो भी मैं डेटा यूज़ करूंगा उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like this video and subscribe to the channel ताकि इस तरह के और वीडियोज़ आपको मिल सके। तो चलते हैं Power BI में और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डेटा इंपोर्ट करेंगे। तो जो मेरा डेटा है वो एक्सेल फॉर्मेट में है, तो यहाँ से मैं करूँगा एक्सेल वर्कबुक। दो फाइल हैं, एक ऑर्डर्स की है, दूसरी कस्टमर्स की है। तो हम लोग पहले ऑर्डर को इंपोर्ट करते हैं, आ, उसके बाद हम लोग कस्टमर्स को भी कर लेंगे। तो कुछ सेकंड लेगा डेटा को लोड करने में। तो ये हमारा फाइल लोड हो गया। तो जो मेरा एक्सेल शीट है पहले उसको सेलेक्ट करूँगा, तो ऑर्डर्स शीट है उसको मैं टिक करूँगा, ठीक है। तो मैं सिंपल इसको लोड कर लूँगा। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हो जो मेरा डेटा है वो आ चुका है यहाँ पे राइट साइड में ऑर्डर्स, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑर्डर्स जो डेटा है वो मेरा आ चुका है। इसी तरीके से मैं अपना दूसरा फाइल भी इंपोर्ट कर लेता हूँ जो कि है कस्टमर्स। कस्टमर्स में गए, यहाँ पे कस्टमर्स को सेलेक्ट करूँगा और सिंपल लोड। तो ये जो मेरा कस्टमर्स है वो भी डेटा यहाँ पे आ गया है। तो आप देख सकते हो ये कस्टमर्स है और ये ऑर्डर्स है, दोनों टेबल यहाँ पे आ गई हैं। अगर आपको इनको प्रॉपर व्यू में देखना है तो आप यहाँ पे जा सकते हो टेबल व्यू में। इस टेबल व्यू के अंदर आपको जो भी टेबल आपने इंपोर्ट करी वो आपको आपको डिटेल में दिख जाएगी। अब हम लोग चलते हैं वापस अपने रिपोर्ट व्यू में और यहाँ पे हम लोग अपना सबसे पहला DAX क्वेरी लिखते हैं। तो सबसे पहला जो हम लोग लिखेंगे वो ये है कि हम लोग को COUNT ऑफ ऑर्डर्स देखना है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो मेरे पास दो टेबल है, कस्टमर ऑर्डर्स। तो मैं देखना चाहता हूँ कि टोटल ऑर्डर्स के COUNT कितने हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जिस भी टेबल के ऊपर आपको मेजर या DAX क्वेरी लिखना है पहले आपको वो टेबल सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे देखो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा टेबल टूल्स के अंदर। आप ऊपर जो टूल्स देखोगे टैब में उसमें आपको ऑप्शन मिलते हैं जैसे कि new measure, quick measure, new column, new table, ठीक है। तो यहाँ से भी आप बना सकते हो। दूसरा तरीका आता है कि आप इसी टेबल के ऊपर राइट क्लिक कर दो, जैसे ऑर्डर्स के ऊपर करता हूँ तो यहाँ पे भी आप देखो सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए मैं यहाँ से कर ले रहा हूँ, जैसे मैं करता हूँ New Measure, ठीक है। अब आपको सबसे पहले उस मेजर का नाम देना है। तो जैसे मुझे क्या चाहिए, COUNT ऑफ ऑर्डर्स, ठीक है। ये मैं कॉलम का नाम, मतलब अभी जो मैं नया मेजर बना रहा हूँ उसका नाम देने जा रहा हूँ COUNT ऑफ ऑर्डर्स। आपको लिखना होगा इक्वल्स टू, ठीक है। और ये सेम होता है जैसे एक्सेल के अंदर फॉर्मूला लिखते थे वैसे ही सेम होता है, बस इसमें आप उस वेरिएबल का नाम दे सकते हो। जैसे इसमें नया मेजर है, नया कॉलम है, उनकी नेम दे सकते हो और एज it is same होता है जो कि आप एक्सेल में करते हो। तो इक्वल्स टू लिख के हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे। तो सबसे पहले मुझे COUNT लिखूंगा मैं, क्योंकि मुझे COUNT चाहिए ऑर्डर्स का, तो मैं COUNT को करूँगा सेलेक्ट। उसके लिए मैंने टैब प्रेस किया। अब आपको किस कॉलम का COUNT चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंट कॉलम्स है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आ, हम लोग को ऑर्डर्स का COUNT चाहिए, तो मैं ऑर्डर आईडी का COUNT कर रहा हूँ, ठीक है। ऑर्डर आईडी का इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे रिकॉर्ड के अंदर जो ऑर्डर आईडी है वो प्राइमरी की है, मतलब मेरे टेबल के अंदर, और उसमें कोई डुप्लीकेट वैल्यूज़ नहीं है, ठीक है। तो ये सिंपल जो COUNT देगा वो टोटल ऑर्डर्स का COUNT हो जाएगा कि कितने ऑर्डर्स के वैल्यू है मेरे टेबल के अंदर, ठीक है। आपने ये किया, अब आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ पे ये वाला साइन प्रेस कर सकते हो जो कि कमिट लिखा हुआ है, या आप एंटर प्रेस कर दो, बात एक ही है। कुछ सेकंड लेगा, आप राइट साइड में देख सकते हो यहाँ पे ये मेरे पास नया मेजर बन के आ गया जिसका नाम है COUNT ऑफ ऑर्डर्स, जो अभी हम लोगों ने बनाया। आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे जो स्क्वायर बॉक्स है उसके सामने, तो ये आपको एक चार्ट बना के दे देगा, ठीक है। तो मुझे ये वाला चार्ट नहीं चाहिए, मैं इसको टेबल में कन्वर्ट कर रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो COUNT ऑफ ऑर्डर्स हंड्रेड आ रहा है। अभी बहुत साइज़ में छोटा है, इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं हम लोग। मैं चलता हूँ फॉर्मेट में और वैल्यूज़ में, वैल्यूज़ में ये साइज़ है, ठीक है। तो इसको मैं बढ़ा के कर देता हूँ, चलो सिक्सटीन। अब मुझे इसके ऊपर जो लिखा ना COUNT ऑफ ऑर्डर्स, इस हेडर का भी बढ़ाना है साइज़। तो यहाँ पे देखो कॉलम हेडर है और इसको भी मैं बढ़ा के कर देता हूँ, चलो सिक्सटीन ही कर देता हूँ, ठीक है। तो COUNT ऑफ ऑर्डर्स अब थोड़ा सा आपको अच्छे से दिखेगा। इसका साइज़ मैं थोड़ा सा रिसाइज़ कर दे रहा हूँ उसको, थोड़ा सा छोटा, ठीक है। तो अगर आपने ये लिख लिया, अगर आप यहाँ तक आ गए तो पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने अपनी सबसे पहली डैक्स क्वेरी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर ली, ठीक है। इस तरीके से आप मतलब अभी आपको समझ में आ गया होगा कि डैक्स क्वेरी कैसे लिखते हैं। फंक्शंस फॉर्मूलेज होते हैं जैसे एक्सेल में होता है सेम वैसे ही होता है, उनके बेसिस पर हम लोग कैलकुलेशंस परफॉर्म करते हैं, ठीक है। और बहुत ईजी होता है डैक्स क्वेरी, अगर आपने एक्सेल किया है तो बहुत ईजी है, नहीं भी किया है तब भी ईजी है, ठीक है। अब इसको करने का एक और तरीका, जैसे यहाँ पे मैंने किया COUNT ऑफ ऑर्डर्स, अगर आपको देखना है कैसे किया, अगेन आप इस पर जो हमारा नया मेजर उस पर क्लिक करो तो आपको फॉर्मूला यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। मैंने COUNT यूज़ किया। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस टेबल के अंदर सारी वैल्यूज़ यूनिक है, तो इस उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक और तरीका यहाँ पे ऑर्डर्स COUNT बनाने का। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा, दोबारा New Measure करूँगा। इस बार क्या करते हैं, यहाँ से करते हैं, ठीक है। New Measure किया और इसका मैं नाम दे दे रहा हूँ, इसका मैं नाम देता हूँ COUNT ऑफ ऑर्डर्स टू, ठीक है। और इस बार मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप दूसरे तरीके से कैसे COUNT कर सकते हो। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है, अगर आप लिखते हो COUNT रोज़, ठीक है। हाँ, अगर आपको कोई भी डाउट है कि फॉर्मूले कौन सा फॉर्मूला कब यूज़ होता है, मतलब इसका मतलब क्या है COUNT रोज़ का, तो आप यहाँ पे देखो एक एरो दिया हुआ है, है ना। आप इस पर क्लिक करो तो ये बता देगा ये COUNT करता है number of rows in a table, ठीक है। क्योंकि मेरे टेबल के अंदर सारी वैल्यूज़ यूनिक है तो इससे भी मैं COUNT कर सकता हूँ। ये मैंने सेलेक्ट किया, इसके बाद ये पूछ रहा है टेबल का नाम, तो कस्टमर टेबल है और दूसरा है ऑर्डर्स टेबल, तो मैं ऑर्डर्स टेबल सेलेक्ट कर रहा हूँ, पैरेंथेसिस क्लोज और एंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा दूसरा जो क्वेरी मेजर है वो भी बन के तैयार हो गया। अगेन मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, जो ऑर्डर्स टू है, तो इस तरीके से सेम एक चार्ट दे देगा। उसको अगेन मैं टेबल में कन्वर्ट कर दूंगा और इसको सेम करने के लिए मैं फॉर्मेट पेंटर में जाके इसको, सॉरी पहले इसको तो फॉर्मेट करूँ, यहाँ पे जाएंगे फॉर्मेट पेंटर और इसको कर देंगे, ठीक है। तो सेम फॉर्मेट इसमें भी आ जाएगा। तो आप देखो यहाँ पे ऑर्डर्स था, ये ऑर्डर्स टू है, ठीक है, दोनों में सेम वैल्यू आई। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो, क्यों? क्योंकि मेरे टेबल्स के अंदर सारे यूनिक कॉलम है, रिकॉर्ड्स हैं। एक और तीसरा तरीका मैं बता देता हूँ आपको। अगर मान लीजिए आपके टेबल के अंदर डुप्लीकेट्स वैल्यूज़ होती है तो उस केस में क्या करते हैं आप, यहाँ पे जाऊँगा New Measure, तो उस केस में मैं करूँगा डिस्टिंक्ट COUNT। डिस्टिंक्ट का मतलब यूनिक वैल्यूज़ देगा आपको, ठीक है। तो मैं आपको लिख भी देता हूँ ऐसा, यूनिक COUNT ऑफ ऑर्डर्स, ठीक है। और अब हम लोग फार्मूला यूज़ करेंगे डिस्टिंक्ट COUNT, इसको करूँगा सेलेक्ट और अब पूछ रहा है कौन सा कॉलम के ऊपर करना है आपको, तो मैं ऑर्डर आईडी को ही ले रहा हूँ, ठीक है, और पैरेंथेसिस क्लोज और एंटर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास एक और नया फील्ड बन के आ गया। अगेन मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करूँगा, इस बॉक्स को टिक मार्क करना है और उसके बाद यहाँ पे टेबल ले लूँगा मैं, तो ये आ जाएगा। उसके बाद इसको करेंगे सेलेक्ट, फॉर्मेट पेंटर और इसको सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास तीसरा भी बन के तैयार हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यूनिक ऑर्डर्स COUNT भी हंड्रेड आ रहा है, ठीक है, क्योंकि मेरे टेबल में तो यूनिक रिकॉर्ड्स हैं। तो इस तरीके से आप COUNT फंक्शन का यूज़ कर सकते हो और आप DAX क्वेरी लिख सकते हो। अब इसमें एक और चीज़ मैं आपको कुछ जो बेसिक चीज़ें बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़, अगर आपको कोई भी फॉर्मूले में चेंज करना है तो आपको वो जो मेजर जो आपने बनाया है उसको आप सेलेक्ट करो, जैसे यहाँ पे ये है। उसके बाद जैसे आप इसको सेलेक्ट करोगे इस फील्ड को, आपको देखो यहाँ पे फॉर्मूला दोबारा दिख जाएगा, COUNT ऑफ ऑर्डर्स, और यहाँ पे जो फंक्शन हम लोगों ने यूज़ किया है COUNT फंक्शन यूज़ किया, उसके अंदर ये वाला कॉलम यूज़ किया है, ठीक है, ऑर्डर टेबल का ऑर्डर आईडी। इसको अगर आप चाहो तो जैसे आप COUNT ऑफ ऑर्डर्स है, इसकी जगह मैं COUNT ऑर्डर्स कर देता हूँ, ठीक है, या टोटल ऑर्डर्स कर देते हैं, चलो ठीक है, आपको बस बताने के लिए कर रहा हूँ। जैसे टोटल ऑर्डर्स किया, आप जब चाहे तब नेम चेंज कर, तो जैसे आप एंटर करोगे तो आप देखो यहाँ पे टोटल ऑर्डर्स आ जाएगा, ठीक है। सेम फील्ड को इसने टोटल ऑर्डर्स कर दिया, यहाँ पे भी उसने चेंज कर दिया, ठीक है। एक और चीज़ आप इसमें कर सकते हो, जैसे अभी टोटल ऑर्डर सेलेक्टेड है, तो अगर मान लो इसके नीचे मुझे कोई कमेंट लिखना है, ठीक है, तो आपको प्रेस करना होगा शिफ्ट, मतलब शिफ्ट होल्ड करके रखो, फिर आप करो एंटर। जैसे आप शिफ्ट एंटर करोगे फॉर्मूला बार में आप सेकंड लाइन में आ जाओगे। उसके बाद आपको दो फॉरवर्ड स्लैश लगाने होंगे और उसके बाद आप इसमें जो चाहे वो लिखोगे। जैसे मैं लिखता हूँ, अगर मान लो मुझे किसी को एक्सप्लेन करना है ये, है ना, कि ये फॉर्मूला क्या है, ये फंक्शन क्या है, क्यों लिखा, तो यहाँ पे हम लोग कर देंगे calculating total orders from orders table, ठीक है। तो ये लगा दिया मैंने ताकि कल को अगर कोई और फार्मूला, जैसे मान लो कोई और इस Power bi पे काम कर रहा है, तो उसको इसकी हेल्प से, जो कमेंट हम लोगों ने लिखा है इसकी हेल्प से उसको समझ में आ जाए कि फार्मूला है क्या। और एक और चीज़, अगर आपको कोई भी इसमें से कोई फील्ड डिलीट करनी है, जैसे मान लो जो टोटल कॉस्ट अगर आपको डिलीट करना है, तो आप उस पर राइट क्लिक करो और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा डडा डिलीट फ्रॉम मॉडल, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे पूछेगा आर यू श्योर, यस या नो, अगर आप येस कर दोगे तो वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं नहीं कर रहा, उसको रख रहा हूँ। तो इस तरीके से आप इसको डिलीट भी कर सकते हो। अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट फंक्शन पर, जो कि हम लोग देखते हैं कि अगर सम करना हो तो कैसे करेंगे, ठीक है। तो सम करने के लिए जैसे सपोज करो इसमें क्वांटिटी है तो इसका हम लोग सम कर लेते हैं। मैं देखना चाहता हूँ टोटल क्वांटिटी कितना है मेरे ऑर्डर्स टेबल के अंदर, ठीक है। तो इसको अगेन करूँगा राइट क्लिक, यहाँ पे New Measure, और अभी तक हम लोगों ने COUNT फंक्शन का यूज़ किया था, अब सम का करेंगे। तो सबसे पहले मैं करता हूँ सम ऑफ ऑर्डर्स कर दे रहा हूँ, ठीक है। और इसके बाद मैं यूज़ करूँगा सम फंक्शंस को, फंक्शन को उसको सेलेक्ट करूँगा और किसके किसका सम करना है आपको, क्वांटिटी का करना है, तो मैं क्वांटिटी सेलेक्ट कर लूँगा और एंटर।
ठीक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सम ऑफ ऑर्डर्स आ गया है। ठीक है, इसको हम लोग चार्ट पे लेके आते हैं, आ, इसको सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद हम लोग इसको टेबल में कन्वर्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हो जो सम ऑफ ऑर्डर्स है वो यहाँ पे है। इसका फॉर्मेट पेंटर लगा रहा हूँ पहले। ठीक है, तो सम ऑफ ऑर्डर्स आप देखो कितना आ रहा है, 2857.50। ठीक है, मतलब किसी ने आधा ऑर्डर किया है तो इसका मतलब डेटा में कुछ इशू है। ठीक है, तो सपोज करो ये आपको 0.50 नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं चाहिए, डेसिमल होल नंबर होना चाहिए ना, डेसिमल में कैसे हो सकता है ऑर्डर। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, आप इसको सेलेक्ट करिए, सबसे पहले आप जो फील्ड है इसकी वो सेलेक्ट करिए, सम ऑफ ऑर्डर्स। उसके बाद आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको, जैसे इसने सबसे बेसिक कौन कौन से कॉलम का नेम है, sum of orders, orders table के ऊपर किया इसने, फॉर्मेट जर्नल है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको ऑटो का, है ना। तो ये क्या करता है, ये डेसिमल प्लेसेस आप नीचे देख भी सकते हो, change the number of decimal places. ठीक है, तो यहाँ पे जाके आप जैसे ही ऑटो को अगर आप इंक्रीज़ करोगे तो अभी ज़ीरो कर देगा, तो अभी एक एब्सोल्यूट नंबर बन जाएगा, मतलब एक होल नंबर बन जाएगा। ठीक है, अगर आपको इंक्रीज़ करना है तो आप जैसे वन कर दोगे तो एक, एक वैल्यू ऐड कर देगा डेसिमल के बाद। अभी के लिए मैं इसको ज़ीरो ही रख रहा हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से आप बेसिक फॉर्मेटिंग भी कर सकते हो DAX क्वेरी के अंदर, जो आप, जो भी आप मेजर बनाओगे। तो ये हो गया हमारा सम फंक्शन। अब एक और चीज़ मैं ऐड कर देते हैं, जैसे आप ये मत सोचना इसका यूज़ क्या है, तो इसका यूज़ मैं आपको एक बार जल्दी से बताता हूँ। जैसे कि इसमें मैं इस वैल्यू जो हमारा टेबल है इसके अंदर मैं एक और फील्ड ऐड कर देता हूँ, जैसे कस्टमर का नेम। ठीक है, हाँ, इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब आप देख सकते हो कस्टमर का नेम आ गया। अभी जैसे कस्टमर का नेम बाद में आ रहा है, इसको ऊपर करने के लिए यहाँ पे आप जाओ कॉलम्स में, कस्टमर के नेम को ऊपर शिफ्ट कर दो। ठीक है, तो आप देख सकते हो मतलब जो DAX क्वेरी उनको यूज़ कैसे करते हैं। तो इसका यूज़ ऐसे आता है कि मुझे जैसे सम ऑफ ऑर्डर्स देखने थे नेम के बेसिस पे। ठीक है, तो जैसे इसको हम लोग सॉर्ट कर देते हैं, तो जिसने सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स दिए हैं वो है चित्रा। ठीक है, सेकंड हाईएस्ट जो ऑर्डर है वो अद्वैत के, फिर माधव, फिर गोपाल, और सबसे कम मेरे ऑर्डर्स हैं। ठीक है, सबसे लास्ट में मेरा नाम है। तो इस तरीके से आपको समझ में आएगा कि हम लोग जो DAX क्वेरी लिख रहे हैं उनका हेल्प कैसे होता है Power bi के अंदर। हाँ, इसमें एक और बात का ध्यान रखना, जैसे चित्रा ने सबसे ज़्यादा ऑर्डर किया तो इसका ये मतलब नहीं हुआ कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिट भी हमको चित्रा से ही हो रहा होगा। ठीक है, वो डिपेंड करता है कि प्रोडक्ट का कॉस्ट कितना, उसमें प्रॉफिट मार्जिन कितना, वो सब चीज़, तो वो भी हम लोग आगे देखेंगे। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रॉफिट कॉस्ट। तो प्रॉफिट कॉस्ट मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए एक, एक फील्ड बना रहा हूँ, ठीक है, एक नया मेजर बना रहा हूँ। तो प्रॉफिट कॉस्ट का जो फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे वो होगा सेलिंग प्राइस या selling cost minus product cost. ठीक है, तो उसके लिए अगेन वो ऑर्डर टेबल में दोनों फील्ड है, तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा, New Measure, और इसके बाद मैं इसका नाम दे दे रहा हूँ profit cost. Profit cost is equals to, मुझे ऐसे दो कॉलम चाहिए, तो सबसे पहले मैं करूँगा सम। सम किसका चाहिए होगा, सम होगा सेलिंग प्राइस का, तो ये है सेलिंग प्राइस। ठीक है, इसको करेंगे माइनस सम प्रोडक्ट कॉस्ट का, तो प्रोडक्ट कॉस्ट कहाँ पे है, ये रहा प्रोडक्ट कॉस्ट। तो यहाँ पे कर दूंगा पैरेंथेसिस क्लोज, ठीक, और इसका भी पैरेंथेसिस क्लोज, और आई थिंक अभी सही है, ठीक है। आप कर देंगे एंटर, तो एक नया फील्ड बन गया है प्रॉफिट कॉस्ट। तो उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको भी टेबल में कन्वर्ट करके यहाँ पे जाएंगे फॉर्मेट पेंटर और फॉर्मेट, ठीक है। तो आप प्रॉफिट कॉस्ट देख सकते हो, हमारा आया 21575, ठीक है, प्रॉफिट कॉस्ट आया। सिंपल हम लोगों ने क्या किया, सेलिंग प्राइस में से प्रोडक्ट का कॉस्ट माइनस कर दिया, तो ये प्रॉफिट का कॉस्ट है। तो ये प्रॉफिट नहीं है, प्रॉफिट कॉस्ट है। ये मैंने इसलिए बताया कि आपको मैं समझा सकूं कि आप कैसे Quick Measure का भी यूज़ कर सकते हो। जैसे आप राइट क्लिक करते हो तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको न्यू Quick Measure, है ना। सेम आप यहाँ पे भी देख सकते हो, जैसे आप प्रोडक्ट ऑर्डर टेबल सेलेक्ट करोगे, यहाँ पे आप देखो Quick Measure है, सेम फील्ड है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये सेम चीज़ जो हम लोगों ने DAX क्वेरी की हेल्प से किया, यहाँ पे New Measure की हेल्प से, उसको आप Quick Measure की हेल्प से भी कर सकते हो। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो Quick Measure का टैब ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब पूछ रहा है सेलेक्ट अ कैलकुलेशन, तो हम लोगों ने क्या किया, प्रॉफिट कॉस्ट के लिए सब्सट्रैक्शन किया ना, दो चीज़ों को माइनस किया। तो यहाँ पे आप देखो डिफरेंट आपके पास एग्रीगेट फंक्शंस हैं, फिल्टर्स हैं, आ, अगर आप टाइम के ऊपर काम करते हो तो वो है, टोटल्स हैं जैसे रनिंग टोटल हो गया, और ये मैथमेटिकल ऑपरेशंस ऑपरेशंस हैं, ठीक है। तो मुझे चाहिए इसमें से सब्सट्रैक्शन, सब्सट्रैक्शन ले लिया। अब पूछ रहा है दो डेटा आपको कौन सी चाहिए, वो फील्ड यहाँ पे ऐड कर दो, बेस वैल्यू और कौन सी वैल्यू सब्ट्रैक्ट करनी है। तो बेस वैल्यू हो जाएगी मेरी सेलिंग प्राइस, कुछ नहीं करना, इसको उठा के यहाँ पे डाल देना है। मतलब Quick Measure का ये फ़ायदा होता है कि इसमें आपको कोई फार्मूला लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। दूसरा है आपका प्रोडक्ट कॉस्ट, तो वो है यहाँ पे, इसको उठा के मैं यहाँ पे डाल दूंगा, ठीक है। तो ये इसने बाय डिफ़ॉल्ट देखो कर लिया, sum of selling price, sum of product cost, इन दोनों को डिफरेंस करेगा और ये सेम वैल्यू इससे मैच होनी चाहिए, तो वो भी हम थोड़ी देर में देख लेंगे। एक और चीज़ मैं बता देता हूँ आपको, यहाँ पे सम किया, इसकी जगह आपको कोई और फंक्शन अगर करना है तो आप इस पर राइट क्लिक करो, जैसे एग्रीगेशन यहाँ पे आप एवरेज ले सकते हो, मिनिमम मैक्सिमम COUNT जो चाहे वो कर सकते हो आप, ठीक है। अभी तो हमको नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लोज कर दे रहा हूँ इसको, और इसको आप कर दो ऐड, ठीक है। यहाँ से इसको मैं कर दे रहा हूँ क्लोज, क्योंकि इसका भी दोबारा काम नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो हम लोगों ने बनाया और नया फील्ड यहाँ पे आ गया, नेम उसने अपने हिसाब से दिया है, selling price minus product cost, ठीक है। इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे यह फॉर्मूला आप देख सकते हो। तो इसका आप चाहो तो नाम चेंज कर सकते हो, तो मैं इसको कर देता हूँ, इसका नाम मैं चेंज कर रहा हूँ, इसको मैं कर दे रहा हूँ क्विक प्रॉफिट कॉस्ट, ठीक है। और फॉर्मूला क्या यूज़ किया इसने, सम, जो सेम हम लोगों ने यूज़ किया, selling price minus sum of product cost, ठीक है। इसको कर देंगे एंटर, तो ये रीनेम हो जाएगा। और इसकी एक बार वैल्यू चेक कर लेते हैं, सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये क्विक को सेलेक्ट किया, इसको करेंगे टेबल में, इसको करेंगे फॉर्मेट पेंटर, तो आप देख सकते हो वैल्यू एग्जैक्टली सेम आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप Quick Measure का यूज़ कर सकते हो। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि होगा कि अगर मुझे प्रॉफिट निकालना है, अभी तो हम लोग प्रॉफिट कॉस्ट निकाल, अब मुझे टोटल प्रॉफिट देखना है तो वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए हम लोग को फॉर्मूला लिखना होगा। तो अगेन मैं आ रहा हूँ ऑर्डर्स टेबल में, यहाँ पे चलेंगे New Measure, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ profit, P R O F I T, ठीक है। और प्रॉफिट के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मैं करूँगा सम। सम किसका करेंगे हम लोग, सेलिंग प्राइस का, ठीक है। तो आप चाहो तो लिख के कर सकते हो, मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। और उसके बाद इसको हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे sum of order sorry product cost से, ठीक है। और इसके बाद जैसे ये दो वैल्यू हो गई तो इसको मैं पैरेंथेसिस एक ब्रैकेट के अंदर डाल दे रहा हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद मैं इसको मल्टीप्लाई करूँगा सम ऑफ ऑर्डर क्वांटिटी से, कितनी ऑर्डर क्वांटिटी है, तो ये हम लोग को टोटल प्रॉफिट दे देगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसका नेम चेंज करके मैं प्रॉफिट की जगह टोटल प्रॉफिट कर देता हूँ, टोटल प्रॉफिट, और इसको करते हैं एंटर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे नई फील्ड आ गई टोटल प्रॉफिट, ठीक है। इसको कर रहा हूँ मैं सेलेक्ट टोटल प्रॉफिट, हो जा भाई सेलेक्ट, हाँ। उसके बाद यहाँ पे टेबल और फॉर्मेट पेंटर, तो आप देख सकते हो टोटल प्रॉफिट हमारा कुछ ऐसा आया, ठीक है। काफ़ी हाई फाई प्रॉफिट आया यार। तो ये प्रॉफिट आप ऐसे निकाल सकते हो। और प्रॉफिट का जो फॉर्मूला यूज़ किया है तो अगेन आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। Selling price minus product cost, उसको मैंने फुल ब्रैकेट में रखा है ताकि इनके डिफरेंस को मल्टीप्लाई करे क्वांटिटी से, ठीक है। अब ये चीज़ मैंने आपको इसलिए बताया है ताकि इसको मैं आपको दिखा सकूँ कि एक नए कॉलम में भी कैसे ऐड कर सकते हो। तो नया कॉलम आपको चाहो तो यहीं से कर सकते हो, जैसे आप जब इस पर क्लिक करोगे तो न्यू कॉलम आपको देता है, बट मैं आपको यहाँ पे चल के टेबल व्यू में दिखा रहा हूँ ताकि आपको जो नया कॉलम यहाँ पे ऐड हो तो आप देख सको, ठीक है। तो ये अभी हम लोग ऑर्डर्स टेबल के अंदर है, तो यहाँ पे न्यू कॉलम हम लोग करेंगे। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, फार्मूला को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो जैसे ये टोटल प्रॉफिट है, क्योंकि सेम फार्मूला हम लोग को लिखना है, तो इसको मैं कर ले रहा हूँ कॉपी, और अभी हम लोग ऑर्डर्स में क्लिक करेंगे, यहाँ पे जाएंगे न्यू कॉलम, ठीक है। और यहाँ पे मैं फार्मूला को एज it is paste कर दे रहा हूँ। इस कॉलम का नाम मैं दे दे रहा हूँ प्रॉफिट कॉलम, ठीक है, कुछ भी नाम दे सकते हैं। और ये सारा फॉर्मूला दे दिया सेम एज it is. तो अभी देखो इससे पंगा क्या होगा, थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, अभी दिखाता हूँ आपको। अब देखो नया कॉलम तो क्रिएट हो गया, ये सेम वैल्यू दिखा रहा है, है ना, जो कि टोटल प्रॉफिट का आ रहा है, और सभी कॉलम के लिए जितने भी ऑर्डर हैं सबके लिए सेम दिखा रहा है, जबकि हम लोग को रो लेवल पे चाहिए। इसका मतलब हुआ कि सेलिंग प्राइस में से जैसे अगर इसको हम लोग माइनस करते हैं तो 300 में से अगर 250 जाएगा तो 50 बचेगा, 50 इंटू ट्वेंटी वन होना चाहिए, वो वैल्यू यहाँ पे आनी चाहिए, ऐसे ही सभी के लिए होना चाहिए, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ इसमें आगे सॉल्व करने से पहले कि जब भी आप जैसे किसी टेबल पे हम लोग जब क्लिक करते हैं तो आपको New Measure और न्यू कॉलम मिलता है, तो उसमें काफ़ी लोग को डिफरेंस पता नहीं लगता कि क्या डिफरेंस है। तो अगर आपको बेसिक डिफरेंस बताऊँ तो न्यू कॉलम में जो डेटा होता है वो स्टैटिक होता है, ठीक है, और वो हम लोग कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं एग्जिस्टिंग डेटा के ऊपर, एग्जिस्टिंग टेबल या कॉलम्स के ऊपर। जैसे इसके ऊपर हम लोग अभी परफॉर्म करेंगे तो एक नया कॉलम बन रहा है, ठीक है। जैसे अगर आप इसको सेलेक्ट करते हो तो आप देखो हम सेलिंग प्राइस इसी टेबल के अंदर है, प्रोडक्ट कॉस्ट भी इसी के अंदर है, क्वांटिटी भी इसी के अंदर है, ठीक है। तो एक नया कॉलम हम लोग इस पर बना रहे हैं। जबकि जो New Measure होता है, जब आप यहाँ पे जाते हो, जो New Measure होता है इसके अंदर जो डेटा होता है वो डायनेमिक होता है, ठीक है, और वो एग्रीगेटेड डेटा के ऊपर कैलकुलेशन परफॉर्म करता है। अब हम लोग चलते हैं अपने प्रॉफिट वाले कॉलम के ऊपर और इसको ठीक करते हैं। जैसे भी मुझे इंडिविजुअल चाहिए तो मैं सबसे पहले यहाँ पे सम को उड़ा दूंगा, ठीक है, मुझे सम नहीं चाहिए।
तो जैसे आप एग्रीगेट हटा दोगे तो ये इंडिविजुअल लेवल पे आपको दे देगा, ठीक है। यहाँ पे भी सम, यहाँ से भी सम को हटा के एंटर, और कुछ नहीं करना, बाकी सब एज इट इज़ रहेगा। अब आप देखो ये आपको इंडिविजुअल लेवल पे दे देगा, ठीक है। जैसे फिफ्टी इंटू अगर आप ट्वेंटी वन करते हो तो आपको ये दे देगा टेन फिफ्टी, ठीक है, एक हज़ार पचास। तो इस तरीके से आप ये बाकी सारे भी कैलकुलेशंस एक बार क्रॉस चेक कर सकते हो। इंडिविजुअल मतलब रो लेवल पे ही सारा डेटा आया हुआ है, ठीक है। सिंपल कुछ नहीं किया, बस एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिख दिया है। सेलिंग प्राइस में से प्रोडक्ट कॉस्ट को माइनस किया, उसके बाद इंटू क्वांटिटी कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप नए कॉलम्स बना सकते हो, और नए कॉलम नए मेजर का अपने प्रोज एंड कॉज होते हैं, तो वो आप पढ़ सकते हो, क्योंकि वो थियोरेटिकल क्वेश्चन हो गया। नया कॉलम आपको ये टेबल में ऐड हो जाएगा, जबकि जो जो आप नया जैसे New Measure बनाते हो तो वो आपका सिर्फ रिपोर्ट व्यू के अंदर ही रहता है। तो वापस चलते हैं हम लोग अपने रिपोर्ट व्यू में। तो ये टोटल प्रॉफिट आ गया हमारा, और दूसरे तरीके से भी हम लोगों ने नया कॉलम क्रिएट करके भी टोटल प्रॉफिट चेंज कर लिया। अगेन जो चीज़ मैंने आपको बताई कि आप जो चीज़ें New Measure में चेंज कर सकते हो, जैसे कि फॉर्मूला चेंज कर सकते हो, आप फॉर्मूला के नीचे कमेंट लिख सकते हो, डिलीट कर सकते हो राइट क्लिक करके, है ना, वो सब सेम चीज़ें आप न्यू कॉलम के साथ भी कर सकते हो। तो यहाँ पे एक बार मैं आपको ये जो टोटल प्रॉफिट है इसको मैं एक बार प्रोडक्ट के साथ दिखा देता हूँ, ठीक है। तो उससे आपको समझ में आ जाएगा इसका यूज़ क्या है। तो अभी के लिए मैं एक नया टेबल बना दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, और इसके अंदर हम लोग प्रोडक्ट को ऐड कर देंगे। तो प्रोडक्ट में एक्चुअली नेम्स हैं प्रोडक्ट्स के, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, तो आप यहाँ पे सारे नेम देख सकते हो। इसको अभी मैं इसको उठा के ऊपर कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आगे प्रोडक्ट्स और यहाँ पे उनका टोटल प्रॉफिट आ रहा है, ठीक है। इसको हम लोग सॉर्ट कर देते हैं। तो जिस प्रोडक्ट में हम लोग को सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट हो रहा है वो है ढोकला प्रोडक्ट। और इस तरह से करके यहाँ पे आपको जो सबसे लास्ट, जो सबसे लीस्ट प्रॉफिट जिस प्रोडक्ट में हो रहा है वो है मैसूर पाक, ठीक है। तो ये डिफरेंट स्वीट्स के नाम है, तो वहाँ पे आपको डिफरेंट प्रॉफिट दिखा रहा है। सेम इसी नंबर को हम लोगों ने डिफरेंट प्रॉफिट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। हाँ, एक और चीज़, जैसे इसमें डेसिमल पॉइंट लगा हुआ है तो उसको आप ठीक कर सकते हो, जैसे यहाँ पे हम लोगों ने किया था सम ऑफ ऑर्डर्स में, ठीक है। तो अभी के लिए इसको मैं डिलीट कर दे रहा हूँ क्योंकि अभी बस आपको मैंने समझाने के लिए किया था, ऐसा हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर। कस्टमर टेबल को अभी तक हम लोगों ने टच भी नहीं किया है, तो अब कस्टमर टेबल पे आते हैं। यहाँ पे एक हमारे पास कॉलम है, काफ़ी अच्छा कॉलम है जो कि DATE का है, ठीक है। तो DATE के ऊपर भी काफ़ी बार काम करने को आपको मतलब प्रोजेक्ट के अंदर मिलता है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं कि DATE का कैसे यूज़ करेंगे। तो जैसे ही मैं आता हूँ दोबारा टेबल के अंदर और इस बार कस्टमर टेबल सेलेक्ट करते हैं, तो आप देखो इसमें DATE दिया हुआ है, जैसे फर्स्ट जनवरी को ऑर्डर हुआ, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, है ना, ऐसा हुआ है। अब मैं चाहता हूँ कि फर्स्ट जनवरी को कौन सा दिन था, संडे, मंडे, ट्यूसडे, है ना, वो मुझे एक अलग से कॉलम में मिल जाए। तो उसके लिए क्या करूँगा मैं, अगेन इस कस्टमर पे जाऊँगा, चाहे तो आप राइट क्लिक कर सकते हो और चाहे तो आप वहाँ ऊपर से सेलेक्ट कर सकते हो। न्यू कॉलम करूँगा और इसका मैं नाम दे दे रहा हूँ ऑर्डर डे, ठीक है। और इसके लिए क्योंकि मुझे वीक डे चाहिए सबका, तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा वीक डे। आपका अगर आपको डाउट हो अगेन आप इस पर क्लिक कर लो, तो ये आपको बता रहा है कि आपको नंबर देगा वन से लेके सेवन के बीच में। हाँ, तो मुझे यही चाहिए, इसको करूँगा सेलेक्ट। अब पूछ रहा है DATE कॉलम कौन सा है, ठीक है। तो DATE कॉलम मैं लिखूँगा ऑर्डर ऑर्डर में देखो आप डेट कॉलम कहाँ है, सॉरी ऑर्डर नहीं कस्टमर है यार। अब लिखो कस्टमर, अब कस्टमर के अंदर है ऑर्डर डेट, ठीक है, और इसको सेलेक्ट करने के बाद मैं प्रेस करूँगा कॉमा, उसके बाद ये पूछ रहा है रिटर्न टाइप। अब यहाँ पे आपको देखो दो तीन वैल्यू दिया है, एक फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन वैल्यू दिया है। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हो कि वन का क्या मतलब है, वन का मतलब है कि संडे को वन देगा। इस पर आओ, इस पर अगर आप जाते हो सेकंड वाली वैल्यू पे, तो इसका देखो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि ये मंडे को वन देगा, ठीक है, और संडे को ज़ीरो देगा, संडे को सेवन देगा। तो ये ज़्यादा सेंस बनाता है मेरे लिए, ठीक है। तो इसको मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और एंटर कर दूंगा। अब देखो इसने सारी वैल्यू को एक नंबर दे दिया है, मतलब वन से लेके सेवन के बीच में वीक डे के हिसाब से। तो जैसे फर्स्ट जनवरी 2022 को इसने सिक्स दिया है, इसका मतलब सैटरडे था। तो एक बार हम लोग चेक भी कर लेते हैं। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हो जनवरी 2022 को फर्स्ट जनवरी को सैटरडे था, है ना। तो ये वैल्यू हमारा सही आया। अब इसका यूज़ क्या है, तो इसका यूज़ मैं आपको बताता हूँ। एक बार मैं आपको जो हम लोगों ने कॉलम बनाया, जैसे ऑर्डर डे बनाया है, एक बार मैं ऑर्डर डेट से आपको दिखाता हूँ कि दोनों में डिफरेंस क्या पड़ता है। अगर मैं आपको ऑर्डर डेट सेलेक्ट करता हूँ, टेबल नहीं चाहिए भाई, जैसे मान लो आप कोई भी ले लो, मैं इसको बार चार्ट ले लेता हूँ, ठीक है, और इसके साथ मैं कर देता हूँ total orders, count of orders, ठीक है। तो काउंट ऑफ ऑर्डर्स हमारा है ये वाला। अब यहाँ पे आप देखो वाई एक्सिस में इसने काउंट ऑफ ऑर्डर्स ले रखा है, ठीक है, और एक्स एक्सिस के अंदर ये सारी वैल्यू है। तो जैसे कि ईयर नहीं चाहिए तो ईयर को मैं हटा दे रहा हूँ, क्वार्टर नहीं चाहिए क्वार्टर को हटा दे रहा हूँ। अब ये आपको मंथ लेवल पे दिखा रहा है कि मंथ में कौन से कौन से मंथ में कितना सेल हुआ है, ठीक है। डे लेवल पे तो कोई सेंस नहीं बनाएगा क्योंकि वो एग्रीगेट करके देगा। तो एक तरीका तो आप ऐसे देख सकते हो कि कौन से मंथ में सबसे ज़्यादा सेल हुआ है, तो मार्च में हुआ है। बट मैंने जो ऑर्डर डे बनाया है इसको मैं सेम कर रहा हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल we, इसका साइज़ थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। बट मैंने जो नया फील्ड जो बनाया order date, sorry order day, उससे ये पता लगेगा कि कौन से दिन कौन सा कितना ऑर्डर होता है, ठीक है। जैसे कि अगर आप नॉर्मल फ्लिपकार्ट या अमेज़न पे जाते हो आप, तो मेरे ख्याल से सैटरडे संडे को शॉपिंग ज़्यादा होती होगी। ट्रेंड पता लगेगा कि लोग आ, पूरे हफ्ते के अंदर सबसे ज़्यादा कौन से दिन शॉपिंग करते हैं। उसके लिए मैंने ये बनाया है एक अलग से कॉलम ऑर्डर डे। तो अभी क्या करूँगा, ऑर्डर जो आपका कहाँ गया, यहाँ पे जो ऑर्डर डेट है उसकी जगह मैं ऑर्डर डे को डाल दूँगा, ठीक है, और इसको उड़ा दूंगा। तो अब आप देखो आपको ऐसा मिल जाएगा, वन से लेके सेवन तक सारी डिटेल है, मतलब सारे दिन है। अगर ये वन होगा तो ये मंडे से स्टार्ट होगा, तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे। इसका मतलब हमारा सबसे ज़्यादा जो सेल होते हैं, जो क्वांटिटी ऑफ ऑर्डर्स हैं सबसे ज़्यादा, वो हमारे होते हैं थर्सडे को। तो इस तरीके से आप एक ट्रेंड पता लगता है। तो ये हम लोगों ने इसीलिए यहाँ पे हम लोगों ने ऑर्डर डे निकाला था। अब हम लोग चलते हैं अपने सबसे लास्ट फंक्शन पे, जो कि है IF फंक्शन, ठीक है। इसका भी काफ़ी ज़्यादा Power bi में यूज़ होता है। तो उसके लिए मैं अगेन मैं चल रहा हूँ टेबल व्यू में, ताकि वो जब क्रिएट हो फंक्शन तो आपको समझ में आए कि उसका आउटपुट क्या आ रहा है। तो ये आगे मैं ऑर्डर टेबल में, ऑर्डर टेबल के अंदर करूँगा न्यू कॉलम, ठीक है। और अभी जो कॉलम कर रहा हूँ उसका मैं नाम दे दे रहा हूँ order quantity, sorry order category. और यहाँ पे जो ऑर्डर कैटेगरी होगा उसके लिए जो फंक्शन होगा वो भी IF function होगा। तो मैंने IF select किया और इसके बाद आप देखो इस फंक्शन का सबसे पहले तो आप बता रहा है कि फंक्शन की डेफिनेशन कि चेक करता है अगर कोई कंडीशन, कोई कंडीशन ट्रू होती है तो वो एक रिटर्न करता है एक वैल्यू, अगर वो फॉल्स होती है तो एक अनदर वैल्यू रिटर्न करता है। तो आप देख रहे हो सबसे पहले ट्रू वैल्यू का जो भी कंडीशन होगा आप रिजल्ट चाहते हो वो दो, बाद में फॉल्स वैल्यू का। तो लॉजिक पूछ रहा है लॉजिक टेस्ट क्या है, ठीक है। तो लॉजिक टेस्ट होगा मेरा, आप ऑर्डर्स को लाइए, ऑर्डर्स का क्वांटिटी कहाँ पे, ऑर्डर्स क्वांटिटी को लेके आया मैं। अगर ये स्मॉलर होता है, स्मॉलर ही ना भाई, हाँ, अगर ये स्मॉलर होता है थर्टी से तो इसका आउटपुट क्या आएगा। अभी देखो यहाँ पे आ गया हाईलाइट, जैसे कॉमा लगाया पूछ रहा है रिजल्ट ट्रू, अगर ये ट्रू होता है, अगर लेस देन थर्टी होता है तो मैं बोलूँगा स्मॉल ऑर्डर, ठीक है, स्मॉल ऑर्डर। सेकंड कंडीशन, जैसे कॉमा लगाया सेकंड कंडीशन, अगर ये फॉल्स होता है, अगर कोई भी वैल्यू थर्टी से ज़्यादा होती है तो उस केस में क्या होगा, उस केस में बोलूँगा बिग ऑर्डर, ठीक है, और अगेन एंटर। तो अगेन ये कुछ सेकंड लेगा और आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक नया कॉलम आ गया ऑर्डर कैटेगरी। क्रॉस चेक करने के लिए आप देख सकते हो ट्वेंटी वन थर्टी से कम है इसलिए स्मॉल ऑर्डर है। बिग ऑर्डर देखते हैं, जैसे ये है, ठीक है, तो ये वैल्यू थर्टी से ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए बिग ऑर्डर है। ये वैल्यू भी थर्टी से ज़्यादा है तो बिग ऑर्डर है, ठीक है। इसका मतलब हमारा लॉजिक जो है वो सही काम कर रहा है। तो इस तरीके से आप Power bi के अंदर DAX क्वेरी लिख सकते हो। आ, तो I hope आपको काफ़ी कुछ इस वीडियो से सीखने को मिला। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।